परिचाए बच्चो आज हम रैखिक असमिका की बारे में जानेंगे क्या कोई मुझे बता सकता है कि रैखिक असमिका क्या होती है? सेर असमिका में से कम या से अधिक के चिन्न होते हैं बहुत अच्छे सेर तो रैखिक असमिका क्या होती है? रेकिक आसमिकाएं वे कतन होते हैं जिनमें आसमिका चिन्न होते हैं इस पार्ट में आप रेकिक आसमिकाओं के प्रश्नों को हल करना सीखेंगे आसमिकाएं रैखिक आसमिकाएं ऐसे कथन होते हैं, जिनमें आसमिका के चिन शामिल होते हैं, ये चिन निम्न हैं, से कम, से अधिक, से कम या बराबर, से अधिक या बराबर और बराबर नहीं आईए बेहतर समझने के लिए कुछ उधारन लेते हैं उधारन एक कनिश्कु लेखन प्रतियोगिता में प्रवेश के लिए आपकी आयू 12 वर्ष होनी चाहिए इसलिए इस कथन के लिए असमिका है आयू 12 से कम 12 से नीचे गार्थ है 12 से कम और इसमें 12 के बराबर शामिल नहीं है इसलिए सही प्रतीक है से कम ये एक चर्राशी वाली रैकिक असमिका है उधारन दो सुरेश 200 रुपए लेकर बाजार, रुमाल और मोजे खरीदने गया एक रुमाल के क्यमत 25 रुपए है एक जोड़ी मोजें के क्यमत 30 रुपए है यति X रुमाल की संख्या को प्रदशित करे और Y मोजें की चोड़ियों की संख्या को प्रदशित करे जिनें सुरेश खरीदता है तो प्रोक्त समिकरं को असमिका रूप में हम इस प्रकार निरुपित करते हैं 25X plus 30Y कम या बराबर है 200 के, ये दो चर राशियों वाली एक रैखिक असमिका है, इसे दो कत्रों में लिखा जा सकता है, 25X plus 30Y बराबर 200, 25X plus 30Y कम है 200 के, इसे ए नाम दें, इस इस्थिती में कथन ए असमिका है, उधारण, एक आयत की लंबाई पांस सेंटिमीटर से अधिक है, और इसकी चौड़ाई चार सेंटिमीटर से अधिक है, आयत के एक शित्रफल के लिए असमिका लिखें, हल, एक आयत का क्शित्रफल लंबाई से चौड़ाई की गुणा करके प्राप्त किया जाता है, यदि लंबाई पांस सेंटिमीटर के पराबर होती और चौड़ाई चार सेंटिमीटर होती, तब आयत का क्शित्रफल होता, पांस सेंटिमीटर गुणे चार सेंटिमीटर बराबर बीस वर्क सेंटिमीटर, लेकिन लंबाई पांस सेंटिमीटर से अधिक है, और चौड़ाई चार सेंटिमीटर से अधिक है, अता क्शित्रफल बीस वर्क सेंटिमीटर से अधिक होना चाहिए, इसलिए क्शित्रफल पीस वर्क सेंटिमीटर से अधिक है एक चर राशी के रैखिक असमिकाओं के बीज गणितिये हल और उनका आलेखिये निरूपन एक चर राशी के असमिका का हल चर का वो मान होता है जो इसे एक सत्य कथन बनाता है। रिन संख्या से गुणा किया जा सकता है या भाग भी किया जा सकता है। लेकिन जब दोनों पक्षों को किसी रिन संख्या से गुणा या भाग किया जाता है तो असमिका का चिन बदल जाता है। 3. असमिका के किसी पद या पक्ष को दूसरे पक्ष में इस्थानांत्रित किया जा सकता है. साथ ही असमिका के चिन्न को प्रभावित किये बिना उस पद या पक्ष के चिन्न को बदल दिया जाता है. उधारण हल करें 4x-19 कम है 15x प्लस 14 से हल के आले को संख्या रेखा पर दिखाएं हल 15x को बाएं पक्ष में और 19 को दाएं पक्ष में ले जाने पर हमारे पास है 4x-15x जो छोटा है 14 प्लस 19 से या 11x छोटा है 33 से माइनस x छोटा है 3 से x बड़ा है माइनस 3 से इस असमिका को एक संख्या रेखा पर प्रदशित किया गया है पहले हम एक खुला वृत्त बनाते हैं क्यूंकि x माइनस 3 के बराबर नहीं है और दाएं और एक तीर बनाते हैं क्यूंकि हम 4 से अधिक मान चाहते हैं और राम को गणित की चार परीक्षाओं में एक ग्रेट प्राप्त करने के लिए नियूनतम 360 अंकूं की जरूरत है उसकी पहली तीन परीक्षाओं में उसने 88, 96, 89 अंक अरजित किये एक ग्रेट प्राप्त करने के लिए चौथी परीक्षा में उसके कितने अंक होने चाहिए हल माले की राम चौथी परीक्षा में एक्स अंक प्राप्त करता है तब राम की परीक्षाओं के अंकों का योगफल 360 से अधिक या इसके बराबर होना चाहिए अर्थाद 88 प्लस 96 प्लस 89 प्लस X अधिक या पराबर है 360 के इसकार्थ है 263 प्लस X अधिक या पराबर है 360 के इसकार्थ है X अधिक या पराबर है 97 के ए ग्रेट प्राप्ट करने के लिए राम को चौथी परीक्षा में 97 या 97 से अधिक अंक प्राप्ट करने चाहिए दो चर राशियों के रैखिक असमिकाओं का आलिक ये हल मालने AX प्लस BY प्लस C तारा शुन्ने चर राशियों X और Y में एक रैखिक असमिका है जहां A, B और C या दृच्छिक वास्तविक संख्याएं हैं और तारा असमिका चिन्न है रैखिक समिकरण AX प्लस BY प्लस C बराबर शुन्ने XY तल में एक सरल रेखा की रचना करती है नीचे XY तल में सरल रेखा के उधारण है जो XY तल को दो आधे भागों में विभाजित करती है रैखिक असमिका का आलेख एक अर्ध तल है जिसका निरधारण रैखिक समिकरण त्वारा होता है सरल रेखा XY तल को दो भागों में विभाजित करती है और इन में से एक पूरी तरह से असमिका का आलेख होगा ये निर्लाई करने के लिए कि कौन सा अर्ध तल रैखिक असमिका का हल है हम एक याद्रिचिक बिंदू P-H के लेते हैं यहाँ दो इस्थितिया हैं इस्थिति एक P-रैखिक असमिका को संतुष्ट करता है यदि बिंदू P-H के रैखिक असमिका को संतुष्ट करता है तब दी गई असमिका का अभीष्ट आलेख वो अर्ध तल है जिसमें बिंदू P-H के होता है इस्तिती तो P रेकिक असमिका को संतुष्ट नहीं करता है यदि बिंदू P H K रेकिक असमिका को संतुष्ट नहीं करता है तब दी गई असमिका का अभीष्ट आलेक वो अर्ध तल है जिसमें बिंदू P H K नहीं होता है रेखिक असमिका द्वारा प्रदेशित अर्धतल पर बिंदूं का समुच्च दी गई असमिका का हल समुच्च कहलाता है। यदि असमिका में से कम या बराबर या से अधिक या बराबर चिन हो तब सरल रेखा AX प्लस BY प्लस C बराबर शुने को संतुष्ट करने वाले असमिका में से कम या से अधिक चिन हो तब सरल रेखा AX प्लस BY प्लस C बराबर शुने को संतुष्ट करने वाले बिंदू असमिका के हल में शामिल नहीं होते हैं। संकेत AX प्लस BY प्लस C तारा शुने का आलेक एक दैश वाली रेखा होता है यदि समिका मूल कथन में शामिल नहीं होती या एक द्रण रेखा की रूप में होती है यदि समिका शामिल होती है। उधारन निम्न का आलेक बनाएं एकस प्लस दो y कम या बराबर है दस के शल दी गई असमिका है एकस प्लस दो y कम या बराबर है दस के। संगत रहकिक समिकरण है x प्लस 2y बराबर 10, इसे एक नाम दें, अब हम रेखा एक खीचेंगे, जब x बराबर 0, रेखा एक तर्शाती है, 0 प्लस 2y बराबर 10, y बराबर 5, अथा हम बिन्दू 0 ने 5 को निरूपित करते हैं, जब y बराबर 0, रेखा एक तर्शाती है, x प्लस 2, गुणा 0 बराबर 10, x बराबर 10, अथा हम बिन्दू 10 0 को निरूपित करते हैं, शून्य पांच और 10, शून्य को मिलाने वाले रेखा, x, y तल को दो अर्ध तलों में विभाजित करती हैं, अब मालने कि हम 0, 0 का चैन करते हैं, जो अर्ध तलों में से एक है, और निर्धारित करता है कि ये बिन्दू दी गई असमीका को संतुष्ट करता है, 0 प्लस 2, गुणा 0, कम या पराबर है 10 के, जो की सत्त है, अता अर्ध तल एक दी गई असमीका का हलक्षेत्र है, उधारन, रहकिक असमीकाओं के निम्न निकायों को आलेखिये तरीके से हल करें, और किनारे के बिन्दू ग्याद करें, दो एक्स प्लस वाई कम या पराबर है बाई से, एक्स प्लस वाई कम या पराबर है तेरा से, दो एक्स प्लस पांच वाई कम या पराबर है पचास से, एक्स अधिक या पराबर है शूने से, वाई अधिक या पराबर है शूने से, हल असमिकाएं एक्ष अधिकिया पराबर है शूने के और वाई अधिकिया पराबर है शूने के गैर रनात्मक प्रतिबंध कहलाते हैं हल प्षेद्र प्रथम चतुर्थांश मेंसित है और हम अपने ध्यान को तल के उस भाग में सिमित कर सकते हैं पहले हम रेखाओं को आलेखित करते हैं दो एक्स प्लस वाई पराबर बाईस एक्स बराबर शूने पर वाई पराबर बाईस इस प्रकार की बिन्दू शूने पाईस है य बराबर शूने पर एक्स बराबर ग्यारा इस प्रकार की बिन्दू ग्यारा शूने है एक्स प्लस वाई बराबर शूने पर वाई बराबर शूने पर एक्स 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 बराबर शूने पर वाई बराबर शूने पर एकस बराबर पचीज इस प्रकार की बिंदू पचीज शूने है। इसके बाद शूने शूने को एक परिक्षड बिंदू के रूप में चुनते हुए, हम इसकी संगत रेखा से बने निकाए में प्रथम तीन असमिकाओं के प्रत्यक आलेक और रेखा के नीचे इस्थित अर्थ संतल को देखते हैं, जैसा कि तीरों द्वारा प्रदेशित है, इनके नीचे स्थित है, आएक किनारे की बिंदू प्राप्त करें, आकरिदी से किनारे के बिंदू को शूने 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 दस ग्यारा शूने लिया जा सकता है, और अन्ने दो बिंदू को समिकरों को हल करके ग्यात किया जा सकता है, दो एक्स प्लस पांच वाई ब समी करणों को हल करने पर हमें प्राप्त होता है पांच आठ दो एक्स प्लस वाई परापर बाइस एक्स प्लस वाई परापर तेरा समी करणों को हल करने पर हम प्राप्त करते हैं नौ चार अता किनारे के बिंदु है शूनने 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 दस ग्यारा शूनने पांच आठ ध्यान रहे कि रेखाएं 2X प्लस 5Y बराबर 50 और 2X प्लस Y बराबर 22 भी प्रतिछेत करती है। लेकिन प्रतिछेत बिंदू हलक्षेत्र का भाग नहीं है और इसलिए किनारे का बिंदू नहीं है। क्या आप चानते हैं? विलियम हेंरी यंग एक अंग्रेज गणी तके थे जिन्होंने असमिकाओं में मैदपूर्ण योगदान दिया है। असमिका चिन्नों का सर्व प्रतम प्रयोग अंग्रेज गणी तक के थौमस हेरिवार्ट द्वारा किया गया। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। रैकिक असमिकाओं वे कथन होते हैं जिनमें असमिका का चिन्न शामिल होता है। वे हैं से कम, से अधिक, से कम या बराबर, से अधिक या बराबर और बराबर नहीं। एक चर राशियों के रैखिक असमिका को हल करने के नियम। एक असमिका के चिन्न को बिना प्रभावित किये हुए दोनों पक्षों की बराबर संख्याओं को जोडा जाता है या से घटाया जाता है। दो, असमिका के दोनों पक्षों को एक समान धन संख्या से गुणा किया जा सकता है या भाग किया जा सकता है। लेकिन जब दोनों पक्षों को किसी रिण संख्या से गुणा या भाग किया जाता है तो असमिका का चिन्न बदल जाता है। तीन, असमिका के किसी पद या पक्ष को दूसरे पक्ष में इस्थानांकरित किया जा सकता है। साथ ही असमिका के चिन्न को प्रभावित किये बिना उस पर दिया पक्ष के चिन्न को बदल दिया जाता है। असमिका के चिन्न को संतुष्ट करने वाले बिन्दू भी असमिका के हल समुच्च में शामिल होते हैं। और दूसरी और यदि असमिका में से कम या से अधिक चिन्न हों तब सरल रेखा AX प्लस BY प्लस C पराबर 0 को संतुष्ट करने वाले बिन्दू असमिका के हल में शामिल नहीं होते हैं। असमिका का आलेख एक डैश वाली रेखा होता है। का शामिल होती है